सो हे गाईज कैसे हैं आप सभी लोग वेलकम पैक टो मैं चैनल एजी एनाई मांगा तो यार डीमन एमपर की एक और बिल्कुल नई एपिसोड के साथ हाजिन हूँ जोकी होने वाली है एपिसोड नमबर 229 तो सबसे पहले तो यार आप लोगों से मैं माफ़े मागना चाहता ह हूँ क्योंकि आज ये एपिसोड थोड़ा लेट आ रहा है विकॉस थोड़े हैल्थ इसूस की वजह से मैं वीडियोस थोड़ी कम बना पा रहा हूं प्लीज आप लोगे इस बात को एग्णोर मार देना चिका एपिसोड काफी ज्यादा तगड़ा होने वाला है तो जूफेंग की बॉड़ी को ऊपर से परपल लाइटनी की पावर्स भी हटने लगती हैं इस बात का फायदा उठा करके हौंग्फू के इंट्यान जूफेंग की काफी तगड़ी हालत खड़ाब कर देता है जिसके की वजह से जूफेंग काफी देर दक रिजिस्ट करने के लगने इस बात भी काफी जखमी हो जाता है साथी वहीं पर उसकी आखें भी काफी जदा फीड हो जाती है तो अब इसके आए के एपिसोट हम लोग आगे देखेंगे तो एपिसोट की स्टार्टिंग में होंगफू के कदमों में पड़ा होता है तब होंग फूग और समय पे लड़े होते, साय से हम मैंसे true king कोई और होता, लेकिन इस बार तुम काफी बड़े मूर्ख निकले कि तुमने यहाँ पे अपने पूरे moral को सिर्फ और सिर्फ एक मामूल जिसी लड़की के लिए खो दिया, इसलिए यह बात इस चीज को पूरी तरीके से प्रूफ करती है, कि यहाँ पे तुम एक king बनने के बिल्कुल भी लायक नहीं हो यहाँ पे इस पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ king एक है जो कि मैं हूँ, हौंग फू किंग टियां तो अब जब तुम अपने प्यार के लिए इतने जादा पूरी तरीके से खत्म हो चुकई हो इसलिए अब मैं तुमारी यहाँ पे एक हेल्प करता हूँ जिससे कि तुम अपनी उस बेवकुफ लड़की से जा करके मिल लोगे इतना कह गर के हूंग फू किंग टियांगः उपर से अपना पेर हटाता है और फिर से जू के पेट में पेर मारते हुए उस से कहता है कि जू फैंग तुम उस मनूस लड़की की मौत के लिए इस तरीके से मेरे कदमों में नीचे जुकना पड़ा इस चीज ने तो उस लड़की की मौत को मेरे लिए और भी ज़ादा मीठा बना दिया ना कहकर कर के हौंगफू जूफंग के फेस पर एक किक मारता है लेकिन तभी साथी वो नीचे ते काफी ज़ादा है वहीं पे जूफंग उड़ता है और अपने हाथ से हौंग फू किंट्यान की किक को रोकते हुए उससे कहता है कि हौंग फू किंट्यान तुम कभी भी मुझे नहीं मार पाओगे ना कहकर कर जूफंग फिर से अपने डार्क पावर्ट्स को रिलीस करता है और साथी वहीं पे Hoang Fu King Tan के पार को अपने हाथों से जटकता है ऻूइजा से Hoang Fu King Tan भी प्पीछे की और ढखेला जाता है उफबंग की बची हुई इन पावर्स की वज़ा से Hoang Fu King Tan काफी दूर पीछे की और ढखेला जाता है तभी होंगफू किंट्यान अपने आपको समालते हुए हरान होते हुए कहता है कि ये तो बिल्कुल इंपॉसिबल है आखिरकार इसके पास अभी तक इतनी ज़्यादा पावर्स कैसे बची हुई है इदर जूफेंग के अंडर से काफी ज़्यादा परपल लाइटनिंग की पावर्स रिलीज हो रही होती है तभी जूफेंग एक जोड़दार चीक मारते हुए हूंगफू किंट्यान को आवाज लगाता है तो अब इस वज़ए से जूफेंग के अंदर काफी ज़्यादा पावर्स की एनरजी का फ्लो होनी लगता है और जूफेंग की पावर्स इतनी ज़्यादा अन्लिस होनी लगती है वो वहाँ पे खड़े चारो ओर के एरिया को भी कवर कर लेती है जिसके वाज जूफेंग आस्मान की ओर देखता है और एक जोरदार चीक मारता है आस्मान की ओर दखाते हैं आस्मान में एक बहुत बड़े काले बादल चा जाते है किके अंदर से काफी ज़्यादा तगड़ी परपल लाइटनिंग रिलीज होती है जबके इदर ये देख हौंफु किंटन काफी ज़्यादा घवरा जाता है और अपने कदम पीछे की ओर हटाने लगता है कि सच में ये बच्चा तो काफी ज़्यादा अमेजिंग है इसने अपने पीछे काफी सारी चालो को छपा रहा का है बट कहने बाली बात ये है क्या ये इन चालो की पावर्स को लेकर के आगे भड़ सकता है क्योंकि इसका ये मूव सच में काफी ज़्यादा पाउरफुल है इसने की ओवाई के इतना कहते ही जमीन पर जूफेंग का खून टपकने लगता है जिसकी देख जिया, सिस्टर चूचू और बागी के सभी लोग भी जूफेंग के लिए काफी ज़्यादा परिशान होते हैं तब जूफेंग के ओर भी दिखाते हैं इतनी ज़्यादा परपर लाइटनिंग को अपने अंदर एब्सर्ब करने की वज़ा से जिसकी वज़ा से उसके सिर और मुह से काफी ज़्यादा खोन भी नकलता है जब जब जूफेंग के पास फरसे उसकी पावर्स पहले से भी ज़्यादा भड़ चुकी हैं तो फिर अब आखिर तुमने अपनी पावर्स को मेरे सामने दिखाई दिया है तो अब आजाओ हम लोग देख लेते हैं कि आखिर अब कौन कितना ज़्यादा पावर्फुल है तब होंग फू की यह वाद सुनकर कि जूफेंग अपनी पावर्स को रिलीस करते हुए उससे कहता है कि केवल यह पता लगाने के लिए कितनी ज़्यादा पावर्फुल सक्षिंग होने की ज़रूत है कि लिए मुझे गुस्सा देलाना तुमारे लिए एक मूर्ख चाल है पलक जपने के स्पीट से आगे बढ़ता है और सीधा इफकंटец पर एक जोड़दार पंच मारता है देखाते है कि देखrant Academy पान्च कि वज़ा से वहां पे एक परपल लाइड्ettsि का पोँग्राइड ओध्र का पावर की वज़ा से हूंग फूक इंग्टियान सीज़ा जमीन में जाकर गड़ जाता है लेकर उसके थोड़ी देर बाद ही वो फिर से उपर से पत्तर हटाते हुए भार निकलने की कोसिस करता है जबकि बाहर निकलने के बात दूफैंग का झालत काफी ज़ादा खराब हो जती है दूफैंग जीसे अपने आपको थोड़ा समालता है तो वो सौचने लगता है कि आ gang it was क्या था सच में वो पुंच कितना ज़ादा तेज था और वो कितना ज़ादा पाऊर्फुल था आखिर वो कमीना जूफेंग तो एले से इतना ज़्यादा कमजोर है और अपनी आखरी टांग पर टिका हुआ है तो फिर आखिर कर कैसे कैसे उसके पास इतनी ज़्यादा पावर आगई हांग फू किंटियान ये सारी बाते सोची रहा होता है लेकिन तभी अचाना काफी ज़्यादा है और कहता है कि रुको रुको आखिर मुझे मुझे इसके सामने इतना ज़्यादा डर क्यों लग रहा है फिर होंगफू अपने आपको मना करते हुए कहता है कि नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता मैं तो हैविन का दिया गया अर्थ पर दिया गया एक गिफ्ट हूँ जो कि यहां पर इस दुनिया का होने वाला एक सचा राजा है तो फिर आकर मैं मैं कैसे जान सकता हूँ कि आकर डर क्या होता है मैं किसी से नहीं डरता मुझे कोई भी नहीं डरा सकता इदर होंगफू गिंट्यान जैसे ही अपने आँके खोल करके जू फैंग को अपने सामने देखने की कोसिस करता है पल में जू फैंग उसकी आँखों की ओजल से घायव हो जाता है जिसे देखि होंग फू इंग टैन काफी ज़ादा एहरान होता है लेकिन उसी वक्त जू फैंग होंग फू के पीछे अपेर होता है और फिर से वो की पीठ में एक जोरदार पंच मारता है जू फैंग की पंच की वया से होंग फू के इंग टैन एक जोरदार चीख मारता है और उसके मूँ से खून निकलते है जब कि होंग फू ये देख काफी ज़ादा परिशान होते हुए कहता है कि आखिर ये कमीना जू फैंग ये सब कैसे कर पा रहा है जू फैंग में होंग फू को देख थोड़ा परिशन होता है क्योंकि जू फैंग ने अभी भी अपने पंच में काफी ज़ादा पावर्स को रिलीस किया होता है येदर हॉंग फू किंग ट्यान भी अपनी पूरी जान लगा करके जूफेंग की पंच की पावर को होल्ड करने की कोसिस कर रहा होता है तब हॉंग फू किंग ट्यान जूफेंग से कहता है कि तुमने, तुमने मेरा इतना ज़्यादा अपमान किया है इसके लिए जु फेंग तुम्हें ज़रूल ही मरना होगा इतना कर्के हौंग्फू किंग्ट्यान चलती से वहाँ से हड़ता है जु फेंग के पंच से दूर हड़ करके ओपर आस्मान की ओड़ आ जाता है जिसके की वगये से हौंग फू किंग ट्यान से की की energy से बना एक golden color का dragon बनता है तो वो की energy से बना golden color का dragon और हौंग फू किंग ट्यान दोनों जू फंग के उपर attack करने के लिए आगे बरते हैं तब कि हौंग फू के इस power attack की pressure की वजा से पूरी तरीके से तूट करके बिखरने लगता है ये देखकर के ली जुन फैन भी हसते हुए कहता है कि ये तो यंग मास्टर की अर्थ रैंग की मार्सल आर्ट है नाइन ड्रेगन डेमॉनिक बॉड़ी इससे तो ये कमीना जू फैंग जरूल ही मारा जाएगा लेकिन इदर हमारा जू फैंग अपने फुल एटिटूट के साथ आरम से हॉंग फू कि इंडियान के उस अटेक को अपनी ओर आते हुए देख रहा होता है जग भी हॉंग फू जू फैंग के उपर अपने अटेक करते हुए हसते हुए उससे कहता है तो फिर अब तुम्हारे पास मेरे इस अटेक से बच करके निकलने का कोई भी रास्ता नहीं है इसलिए अब जाओ जा करके मेरे इस अटेक से मौरो हॉंग फू कि इंडियान जू फैंग से इतना कहता ही है कि तभी फिर से हौंग फू किंग टियन उरता हुआ पीछे की और ढखेला जाता है जब एक बार फिर से जू फैंग ने हौंग फू किंग टियन के सरफ एक पंच में हालत में चार चांद लगा दिये तो फिर ये देख करके फिर से सेवन बड़ी फैमिली के तीनों ड्रैगन्स के मूँ खुले के खुले रह जाते हैं क्योंकि दर जू फैंग के सिर्फ एक ही पंच की वज़ा से हौंग फू किंग्टियन अभी भी सीधा आसमान में उरता हुआ जा रहा होता है कि तब ही अगले पल में ही जू फैंग फिर से उसके सामने अपेर होता है और साथ ही आसमान में ये एक तगड़ा स्टेंस लेते हुए हौंग फू किंग्टियन की छाती पे एक जोड़ दार किक मारता है इस वाया से हॉंग फू किंटेण के फिर से हलत खड़ाव होती है और उसके मुह से फिर से खून निकलता है और फिर वहीं से वो सीधा नीचे की और गिरने लगता है यह देखकर के Lingzuan Feng हेरान होते हुए सोचता है कि आखेल कैसे यह Zhu Feng इतनी जादा तेजी से और इतनी जादा जल्दी बार बार Hongfu King Tan को इतनी बुरी तरीके से पीट रहा है जिसके बाद इधर फिर से Zhu Feng और Hongfu की और दिखाये जाता है जब Zhu Feng ने वहीं पर आसमान में उड़ते हुए Hongfu King Tan के एक जोरदार किक मारत हुए नीचे की और गेरा होता है जिसकी वएसे Hongfu King Tan नीचे की और गेरने लगता है पने और गेरते हुए Hongfu King Tan को आते हुए देख करके Hongfu King Tan के लोग भी अपनी जान बता करके इदर उदर भागने लगते हैं लेकिन इदर साथ ही मैं हमारा ये वाला एपिसोड यहीं पर कम्प्लीट करता हूँ अब इसका आगे का एपिसोड हम लोग आगे से कंट्यूनी करोंगे किसी ने अब भाई लोग जल्दी से इस वीडियो पर 3K लाइक का टार्गेट कम्प्लीट कर दो जिसके बाद मैं उतनी ही जल्दी मोटिवेट हो करके इसका नेक्स्ट पार्ट भी बना करके आज ही डालने वाला हूँ आगा जिन लोगों ने भी अवी तो सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि यह एतने पेटन पार्ट तो आई रहे है तो इसको मिस्क्यो करना Meds का बहूं करना इंस सांदर एपिसौड के लिए मां मोटनाहिए